जैस्रीमन नारायड रच्ष्मी नारायड मेरे वक्ति सागर चैनल में आप सभी वक्तों का सागत है आप सभी वक्तों ने मेरी पिछली वीडियो में कार्थिक मास का चोथा अध्याए बृत कता सुनी मेरी इस विडियो में कार्टिक मास का पंदयमा अध्याए आप सभी को दीपावली की हरदिक सुब काम नाय जैस्री मन नारा है कार्टिक मास के पंदयमे अध्याए में नारत जी बताते हैं कि है जलंदर का दूत बनकर राहू केलास परवत पहुचता है और अपनी बाते कहता है राहू की बाते सुनकर मादेव जी को क्रोधा आता है और किर्थमुख प्रकट होता है इसलिए वगवान सिभ के द्वार पर हमेशा किर्थमुख होता है यहाँ पढ़ें कार्टिक मास की पंदय अध्याए बिरत कदा तनंतर विष्णु भवान की माया से मोहत होकर जलंदर ने राहू को अपना दूत बनाकर मादेव के पास बेजा सुकल पच्छ के चंद्रमा की तरह सोबाय मान केलास को राहू अपने सरीर की कालमा के क्रिश्न पच्छ की भांति काला करता हुआ केलास पर गया हे व्रसद्वज देवता और सर्फों के पूज तथा सकल रतनों के स्वामी तरलोक के रनात श्री महराज जलंदर की आग्या सुनो भयानक समसान में निवास करने बाला हट्डियों के बार्गों दारड करने बाला हमेशा नंगा रहने बाला प्राणी पार्गती जैसी रूपबती को अपनी इस्त्री कैसे बनावेगा मैं सब रतनों का स्वामी हूँ पार्गती भी इस्त्री में एक रतन है अता ये मेरी इस्त्री होने योग है ये तुम्हारे है जैसे बिच्चुक के योग नहीं हो सकती नारज जी ने का के राव इस तरह कैही रहा था कि इतने में संकर जी के भूँ से भज्ज के समान गरजता हुआ एक बयंकर पुर्स उत्पन हुआ जिसका सिंग के समान बार बार मुखलल पुलपा रहा था जिसके नेत्रों से भयानक अगनी जौला निकर रही थी और केस खड़े हो रही थी अत्यंत दुरवल सरीर था वह दूसरे निरसिंग के समान प्रतीत हो रहा था अपने को खो जाने के लिए उस पुरुष को अपनी ओर आता देखकर रहु बड़े वेग से भागा परंत उसने बार रहु को पकड़ ही लिया वह पुरुष जब रहु को पकड़ कर खाने के लिए उगत हुआ तो उसे माधेव ने रोक दिया और का के ये परादीन दूत ह इसे नमारो छोड़ दो ऐसी बाते सुनकर उसने राव को आकास में ही छोड़ दिया राव के छोड़ने के बाद वेपुरुष माधेव जी के प्राथना करने लगा उक्त पुरुष ने का कि हे देविंद्र हे प्रभु में अतिसे भूंका प्यासा आउं मुझे भूंक अत इंत कष्ट दे रहिए आप आग्या दे में क्या खाँ सिप्जी का सीधर अपने हाथ पेर का मास खौऊ नारज जी नेगी सिभ जी कि आगया पाकरुआ अपने हाथ पेर का मास इस प्रकार खा गया कि उसका केबल सेरी बच गया, उसका अब से सिर्ध देखकर बिशमयत और प्रसन होकर उस वयंकर कार करने वाले से सिप जी ने कहा, संकर ने कहा, तुमारा नाम आज से कीर्तमुक हुगा मेरे द्वार पर सरवदा रहो जो वक्त प्रथम तेरी पूया नहीं करेगा अब मेरे ट्रिय नहीं होगा नारजी ने कहा उसी दिन से मादेव जी के द्वार पर कीरत मुग रहने लगा कार्थिक मास का पंद्यमा अध्याय समाप्त बोलिये विष्णु भगवानी कीजै बोले नाथि कीजै जगदीस की आति ओम जै जगदीस हरे स्वामी जै जगदीस हरे बक्ति जनों के संकट छड में दूर करे ओम जै जगदीस हरे जो धावे फल पावे दुख बिन से मन का सुख संपति घर यावे कैस्ट मिटे तनिका ओम जै जगदीस हरे मात पिता तुम मेरे सरडगं किसकी तुम बिन और न दूजा आस करूं किसकी ओम जै जगदीस हरे तुम पूरण परमात्मा तुम यंतरयामी पार ब्रह्म पनमे सुरा तुम सवके स्वामी ओम जै जगदीस हरे तुम करण के सागर तुम पालन करता में मूरख खलका में किरपा करो भरता ओम जै जगदीस हरे तुम हो एक अगोचर सबकी प्राण पती किस विद मिलू दया मैं तुमको मैं कुमिती ओम जै जगदीस हरे दीन बंद दुख हरता तुम रचक मेरे करुणा हस्त वड़ाओ दौर पड़ा ते ओम जै जगदीस हरे विशाई विकार मिटाओ पाप हरो देवा स्राद्धा वक्ति वड़ाओ संतन की सेवा ओम जै जगदीस हरे तन मन धन सब है तेरा तेरा तुझ को अर पड़ क्या लागे मेरा ओम जै जगदीस हरे जो जगदीस की आरती पेम सहित गावें कैता सिवानन्द स्वामी मनवांचिता फ़ल पावे ओम जै जगदीस हरे स्वामी जै जगदीस हरे भक्ति जनों के संक्रट चड में दूरी करे ओम जै जगदीस हरे बोलिये विष्णु भगवान की जै इस ब्यूडियों को पूरा देखना वक्त लोग लाइक कर दिया करो जै श्रिमना रादे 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 स्वाम स्वाम